Welcome to banking process guys आप देख सकते हैं मेरे हाथ में SBI का simply save RuPay credit card है। RuPay card को मैं एस्टिमेटेड 20 डेज से यूज कर रहा हूं। 20 दिन का क्या एक्सपीरियंस है, simply save RuPay card में क्या बेनिफिट मिलते हैं, फी एंड चार्जेस क्या है और ये credit card मैंने कैसे अप्लाई किया, लिमिट कितना मिला है, सारा डिटेल आज के इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करने वाला हूं। सो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। Simply save RuPay credit card जब आप अप्लाई करेंगे तो आपके पास में इस तरह का credit card प्रोवाइड किया जाएगा। credit card का एक बार आप झलक देख लीजिए, इस तरह का आपको कार्ड ऑफर किया जाता है। Powered for UPI. Credit card को आप UPI से लिंक करके पेमेंट कर सकते हैं। SBI card का ब्रांडिंग है, कॉन्टैक्टलेस credit card है, टच एंड पे करके विदाउट एटीएम पिन के आप पेमेंट कर पाएंगे। Simply Save यहाँ पर लिखा हुआ है एंड credit card के फ्रंट साइड में आपके 16 डिजिट के नंबर है। एक्सपायरी मंथ, एक्सपायरी ईयर भी यहाँ पर मेंशन है। बैक साइड में आपका सीवीवी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं RuPay प्लेटिनियम, RuPay network के साथ में ये credit card हमें दिया जाता है। credit card का लुक काफी अट्रैक्टिव है। credit card को जब आप हाथ में लेंगे तो आपको एक प्रीमियम वाले credit card का फील आएगा। तो simply save RuPay credit card दिखने में तो अट्रैक्टिव है ही, इस credit card में हमें जो बेनिफिट मिलते हैं वो भी काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। मैं एस्टिमेटेड 20 डेज से इस credit card को यूज कर रहा हूं। इस credit card के माध्यम से मैं UPI से किसी भी मर्चेंट स्टोर पर पेमेंट कर सकता हूं। जब मुझे credit card ये मिला तो पहले मैंने फोन पे को ओपन किया। फोन पे को हम ओपन करते हैं तो साइड में हमें प्रोफाइल का ऑप्शंस मिलता है। यहाँ पर credit card link on UPI का हमें एक ऑप्शंस मिल जाता है। आपको यहाँ पर SBI card का भी विकल्प देखने को मिल जाएगा। उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से जो भी लिंक होता है credit card ऑटोमेटिकली आ जाता है। UPI पिन ओनली फॉर हमें सेट करने होते हैं, फिर हम अपने credit card से एनी मर्चेंट क्यूआर कोड पर पेमेंट कर सकते हैं। जो भी हम खर्चा करेंगे, स्पेंड करेंगे, वो हमारे क्रेडिट लिमिट में से डिडक्ट होगा, डेबिट होगा और फिर हमारा जो भी स्टेटमेंट डेट है उस दिन को हमारा बिल जनरेट होता है। बिल को हमें SBI card ऐप या फिर SBI योनो के माध्यम से आप पे कर सकते हैं। आप क्रेड ऐप का भी यूज कर सकते हैं अपने credit card का बिल पेमेंट करने के लिए। आपके पास में अभी तक क्रेड ऐप नहीं है तो उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर लूंगा। ये credit card RuPay network के साथ में आता है, यही इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है दोस्तों। मैं 20 डेज से UPI से पेमेंट करके इस credit card का जो भी पैसा है वो यूज कर रहा हूं। लेकिन दोस्तों credit card में हमें जो बेनिफिट मिलते हैं वो भी काफी अट्रैक्टिव है, तो एक बार आप बेनिफिट को भी देख लीजिए। यहाँ पर आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं टेन एक्स reward point Dining, movies, groceries and departmental store पर स्पेंड करने पर हमें दिए जाते हैं। वन reward पॉइंट हमें अदर कैटेगरी में एवरी 150 स्पेंड करने पर मिलेंगे। reward पॉइंट है जो हम रिडीम करेंगे जब हमारे SBI card अकाउंट में फोर reward पॉइंट कलेक्ट होंगे, तब जाके हमारा एक रुपये बनेगा। आप जो भी reward पॉइंट रिडीम करेंगे वो मल्टीपल ऑफ 2000 के अगेंस्ट होने चाहिए। हालांकि SBI simply save RuPay card में हमें बोनस के तौर पर 2000 reward पॉइंट दिए जाते हैं। इन बोनस reward पॉइंट को क्लेम करने के लिए जब आपके पास में simply save RuPay card आता है तो आपको अपने credit card के माध्यम से विद इन 60 डेज में एक कोई भी ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना है। 2000 बोनस reward पॉइंट आपके SBI card अकाउंट में क्रेडिट किए जाएंगे। इस credit card में आपको 1% का फ्यूल सरचार्ज बेनिफिट मिलता है। आपका जो फ्यूल पर स्पेंड है वो मिनिमम 500 और मैक्सिमम 3000 के अंडर होना चाहिए। पर मंथ या फिर पर स्टेटमेंट साइकिल में आपको हंड्रेड रुपीज का बेनिफिट होगा। credit card के फी एंड चार्जेस की बात करें तो ये RuPay credit card बनवाने के लिए आपको four hundred ninety nine rupees plus applicable taxes pay करना होगा ज्वाइनिंग एंड रिन्यूअल चार्जेस के तौर पर। जो आप ज्वाइनिंग फी पे करेंगे उनके बदले में आपको 2000 reward पॉइंट मिलते हैं। आप रुपीज में वैल्यूज को कैलकुलेट करेंगे तो आपको 500 का बेनिफिट होगा। रिन्यूअल चार्जेस को वेव ऑफ कराने के लिए इस credit card के माध्यम से प्रीवियस के ईयर में आपको वन लाख रुपीज को स्पेंड करना होगा, तो रिन्यूअल चार्जेस भी वेव ऑफ हो जाएगा। ये जो आपके पास में credit card अवेलेबल है उसके अगेंस्ट आप टू एड ऑन कार्ड को भी इशू कर सकते हैं। एड ऑन कार्ड आप अपने फैमिली मेंबर के नाम से बना सकते हैं। इस कार्ड का यूज करके आपने कोई बड़ा अमाउंट स्पेंड किया है तो उस अमाउंट को आप ईएमआई में कन्वर्ट करके भी पे कर पाएंगे। और credit card हमारा कॉन्टैक्टलेस है ही, टच एंड पे करके हमारा पेमेंट इजी वे से हो जाता है। दोस्तों SBI का simply save rupay credit card आज की डेट में बेस्ट है। SBI में हालांकि अदर credit card भी आपको ऑफर किए जाते हैं, like simply click, simply save Visa, Elite और भी प्रीमियम लेवल के credit card अवेलेबल है, लेकिन एक नॉर्मल फी एंड चार्जेस के साथ में आपको simply save card ऑफर किया जाता है जो कि काफी बेनिफिट आपको दिलवाता है। इस कार्ड में मुझे लिमिट कितनी मिली है तो डिस्प्ले पर आप देख सकते हैं लिमिट का भी झलक। कार्ड में मुझे 65,000 का एक नॉर्मल लिमिट SBI card ने प्रोवाइड किया है एंड कैश लिमिट 19,000 का मुझे मिला है। हर महीने की 20 तारीख को मेरा स्टेटमेंट बिल है वो जनरेट होगा जो कि मुझे पे करना होगा। credit card मुझे विदाउट इनकम प्रूफ के मिला था। कार्ड के लिए कोई भी इनकम प्रूफ का रिक्वायरमेंट नहीं किया SBI card ने, ना ही मेरा कोई वेरिफिकेशन हुआ फिजिकल तौर पर। हालांकि कॉल वेरिफिकेशन हुए थे, केवाईसी मेरा वीडियो के थ्रू हुआ था एंड डायरेक्टली कार्ड अप्रूव होके मुझे मिल चुका था इजी वे से।
आप भी SBI card बनवा सकते हैं घर बैठे, कोई भी आपका वेरिफिकेशन नहीं होगा। अगर आपका क्रेडिट स्कोर बेहतर है, प्रोफाइल बेहतर है, तो इजी वे से आपको भी ये credit card मिल जाएगा। जहां तक मेरे एक्सपीरियंस की बात है, 20 दिन से मैं यूज कर रहा हूं कार्ड को, काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैं अपने जो खर्चे हैं वो इसी कार्ड के माध्यम से हालांकि कर रहा हूं, जो कि 65,000 की लिमिट है, इसको मैं स्पेंड करता हूं हर महीने एंड इसके बदले में मुझे reward पॉइंट भी मिल जाते हैं। लाइक मैं फ्यूल पर स्पेंड करता हूं तो मेरा फ्यूल पर भी बेनिफिट हो जाता है, जो कि सरचार्ज में मिलता है। एंड जो भी इसके एक्सक्लूसिव बेनिफिट है like dining, groceries, movies, departmental store, इन जगह पर स्पेंड करते हैं तो टेन एक्स reward पॉइंट का बेनिफिट होता है। और अदर हम स्पेंड करेंगे तो एक reward पॉइंट तो हमें एवरी 150 के अगेंस्ट मिल ही जाएगा। और जितने भी reward पॉइंट को हम कलेक्ट करते हैं उन reward पॉइंट के बदले में हम कोई भी वाउचर को बाय कर सकते हैं या फिर अपने स्टेटमेंट के अगेंस्ट रिडीम भी कर सकते हैं। प्रीवियस कार्ड के अगर reward पॉइंट की बात करूं तो मुझे ten thousand reward point bonus में मिले थे SBI एलीट कार्ड में, जो कि मैंने credit card के स्टेटमेंट के अगेंस्ट रिडीम किए थे। साइड में आपको मैं स्क्रीनशॉट भी प्रोवाइड कर रहा हूं, आप देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज मेरे स्टेटमेंट में क्रेडिट हो चुके हैं। कार्ड का यही बेनिफिट है, जो भी हम खर्चे करते हैं, स्पेंड करते हैं, तो उसके लिए हमें एक डेडिकेटेड SBI card लिमिट देता है और जो भी हम खर्चा करते हैं उस पर हमें reward पॉइंट भी मिलते हैं। थ्रेशोल्ड कंप्लीट करते हैं तो हमें एक्स्ट्रा बोनस reward पॉइंट भी मिलते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपके पास में कौन सा SBI का कार्ड अवेलेबल है। काफी बढ़िया बेनिफिट होते हैं। अगर आप SBI का कार्ड घर बैठे बनवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको मैंने लिंक प्रोवाइड कर लिया है। लिंक पर क्लिक करके आप घर बैठे SBI simply save RuPay या फिर CLICK कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं। I hope आपका credit card अप्रूव हो और आपको भी credit card मिले। आपका कार्ड अगर अप्रूव होता है हमारे वीडियोस के माध्यम से तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको बेहतर लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में और हमारे चैनल Banking Process को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज की इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले।